Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस video में हम बात करने वाले हैं Questioned documents के सेवेंटी एट पार्ट पर, जहां पर हम समझने वाले हैं प्रिंटर के जो पार्ट्स होते हैं उनके बारे में। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर सबसे पहले अगर हम बात करें इसके कितने पार्ट्स होते हैं, तो ये बेसिकली इसके आपके जो बेसिक होते हैं, जो आपके जनरली हर टाइप के प्रिंटर में अवेलेबल होते हैं, वो यहाँ पर मैंने लिखे हुए हैं। बाकी इसके अलावा जैसे आपके जो अलग-अलग टाइप के प्रिंटर्स होते हैं तो उसमें कुछ ना कुछ एडिशनल चीज़ें आ जाती हैं, ठीक है। तो जो आपके बेसिक पार्ट्स होते हैं उसमें सबसे पहले तो रहता है आपका पेज सपोर्ट। बेसिकली जहाँ पर आपका पेज को आपको फिक्स करना होता है, जहाँ से आपका पेज जो रहता है वो प्रिंटर के अंदर जाता है, तो वो आपका पेज सपोर्ट कहलाता है। उसके बाद में आपका नेक्स्ट है sheet feeder, then printer cover. Printer cover basically simple सा रहता है, जो आपके प्रिंटर की बॉडी रहती है, जो आपके प्रिंटर की जो बेसिक मशीन होती है उसको कवर करता है, वो आपका प्रिंटर कवर कहलाता है। बाकी शीट फीडर को अभी हम आगे बात करेंगे। बेसिकली शीट फीडर का मतलब होता है जिस पर्टिकुलर जगह से आपकी जो शीट रहती है, यानी कि जो आपके पेजेस रहते हैं, वो आपके जो प्रिंटर रहता है उसके अंदर एंटर करते हैं, तो वो आपका शीट फीडर कहलाता है। और पेज सपोर्ट बेसिकली जो सपोर्ट प्रोवाइड करता है वो आपका पेज सपोर्ट हो गया, ठीक है। अभी ये सारी चीज़ें क्या होती हैं, जब आप इसको इमेज से समझेंगे तो आपको सारी चीज़ों में और अच्छे से क्लैरिटी मिल जाएगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें आउटपुट ट्रे, तो आउटपुट ट्रे का मतलब होता है कि जब आपका जो भी डॉक्यूमेंट होता है वो प्रिंट हो जाता है तो प्रिंटर उस प्रिंटर डॉक्यूमेंट को बाहर निकालता है। तो बाहर निकालने के लिए जिस पर्टिकुलर जगह पर आपका वो पेज आके लैंड करता है वो आपका आउटपुट ट्रे कहलाता है। और उसी में कई बार क्या रहता है कि जो आपके पेजेस होते हैं वो बड़े होते हैं या बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, तो उस कंडीशन में कई बार प्रिंटर में आउटपुट ट्रे का एक्सटेंशन भी लगाया जाता है ताकि जो आपके पेजेस हैं वो इधर उधर ना गिर जाएं या उसमें ज़्यादा कुछ भी दिक्कत ना आए, तो उसके लिए कई बार एक्सटेंशन लगाया जाता है। वो ऑप्शनल होता है, हर तरह के हर, हर टाइप के प्रिंटर में आपको हर बार देखने को भी नहीं मिलता, ये कम्प्लीटली ऑप्शनल होता है आउटपुट ट्रे एक्सटेंशन। उसके अलावा नेक्स्ट है आपका कनेक्टर। तो कनेक्टर बेसिकली आपको प्रिंटर से कंप्यूटर को कनेक्ट करना है या फिर किसी और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से कनेक्ट करना है, आपको उसके लिए कनेक्टर की रिक्वायरमेंट रहती है। जनरली आपका यूएसबी केबल ही यूज़ करी जाती है, बाकी इसके अलावा अलग-अलग तरह के आपके कनेक्टर्स भी अवेलेबल होते हैं। एज गाइड का मतलब होता है जब आपका पेज प्रिंटर के अंदर एंटर करता है या फिर उससे बाहर निकलता है, तो उसके लिए जो पेज है एक सही तरह से अंदर एंटर करे और सही तरह से अपनी पोजीशन पर ही बाहर आए, तो उसके लिए कुछ पेपर को गाइड करने के लिए एज गाइड्स अवेलेबल होते हैं, वो आपके एज गाइड्स होते हैं। नेक्स्ट आपका है कंट्रोल बटन्स। तो आपके प्रिंटर में बहुत सारे बटन्स अवेलेबल होते हैं, जैसे कि आपके प्रिंटर को ऑन ऑफ करने के लिए आपके बटन्स होते हैं, उसमें कुछ आपको एडिशनल इनपुट देना है तो उसके लिए कुछ बटन्स अवेलेबल होते हैं, तो ये हो गया। उसके अलावा उसमें जैसे कि आपको कार्ट्रिज वगैरह को रिमूव करना है, आपको प्रिंटर के कवर को ओपन करना है, तो उसके लिए अलग अलग टाइप के आपके उसमें बटन्स अवेलेबल होते हैं, जिसको हम कंट्रोल बटन्स बोलते हैं। नेक्स्ट है कार्ट्रिज कवर। तो कार्ट्रिज कवर क्या रहता है, एक तो होती है आपकी कार्ट्रिज जहाँ पर आपके जो इंक रहती है, बेसिकली जो आपके ब्लैक एंड वाइट प्रिंटर्स होते हैं तो वहाँ पर सिर्फ ब्लैक एंड वाइट अवेलेबल होता है, और जो आपके कलरफुल प्रिंटर्स होते हैं जो आपके फोर रहते हैं, इसमें से पहला होता है आपका श्यान, नेक्स्ट है मेजेंटा, और इसके बाद में नेक्स्ट होता है येलो एंड लास्ट है आपका ब्लैक। तो सी वाई एम के ये बेसिकली आपके चार मेजर कलर्स होते हैं। तो ये आपका कार्ट्रिज जो कलर वाली होती हैं उसमें अवेलेबल होते हैं। अब ये जो कार्ट्रिज होती है तो उसको भी कवर करने के लिए आपका एक कार्ट्रिज कवर होता है, तो ये आपका हो गया। उसके अलावा नेक्स्ट अगर हम बात करें प्रिंट हेड की, तो बेसिकली जिस पर्टिकुलर पार्ट से आपका जो डॉक्यूमेंट होता है वो प्रिंट होता है, यानी कि आपकी जो इंक होती है वो ट्रांसफ़र होती है, वो आपका प्रिंट हेड कहलाता है। अब यहाँ पर ये तो आपके कुछ बेसिक से पार्ट्स हो गए जो कि लगभग आपको हर तरह के प्रिंटर में देखने को मिलेंगे। लेकिन जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि जो आपके अलग-अलग टाइप का प्रिंटर होता है तो उसमें अलग-अलग कुछ ना कुछ एडिशनल चीज़ें अवेलेबल होती हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें आपके जो ड्रम प्रिंटर होते हैं तो उसमें एक ड्रम अवेलेबल होता है, उसमें आपका जो इंक रहती है वो आपके ड्रम के ऊपर आती है। जैसे कि हमने बात करी थी फोटोकॉपी मशीन की जो फंक्शनिंग थी, वहाँ पर क्या हो रहा था, आपका एक ड्रम था, ड्रम के ऊपर आपकी इमेज कैप्चर होती थी, देन उसके ऊपर आपका टोनर जो कि नेगेटिवली चार्ज्ड पार्टिकल्स होते हैं वो आपके ड्रम के ऊपर ट्रांसफ़र होते थे, जिस तरह से आपकी इमेज बनती थी उसके अकॉर्डिंग। तो वही सेम चीज़ आपके ड्रम प्रिंटर में भी होती है, तो वहाँ पर आपके ड्रम प्रिंटर में आपका ड्रम अवेलेबल होगा, ठीक है। तो उसकी जो फंक्शनिंग आपकी फोटोकॉपी मशीन में जैसे हो रही थी सेम वही चीज़ आपका ड्रम प्रिंटर में भी होगी। नेक्स्ट अगर हम बात करें जैसे इंकजेट प्रिंटर्स, तो वहाँ पर मैं आपको ऑलरेडी बता चुकी हूँ कि उसमें एक आपका एडिशनल नोजल प्रेजेंट होता है जिसको हम जेट भी बोलते हैं, तो उसके थ्रू आपका जो इंक रहता है वो बहुत माइन्यूट से ड्रॉपलेट्स के फॉर्मेट में आपकी जो इंक होती है वो आपके पेज तक ट्रांसफ़र होती है, ठीक है। इसी तरह से आपके जो लेज़र प्रिंटर्स होंगे तो वहाँ पर क्या होगा, लेज़र प्रिंटर्स में आपकी लेज़र बीम रहती है जो कि आपके जो डॉक्यूमेंट का जो भी अवेलेबल होता है उसको कैप्चर करती है एंड देन उसको आपके जिस भी डॉक्यूमेंट पे आपको प्रिंट आउट चाहिए है उस पर ट्रांसफ़र करती है। तो इस तरह से रहता है। इसी तरह से आपके जैसे जो मैंने डिजिटल वाले बताए थे तो वहाँ पर भी इस तरह से वर्किंग होती है। तो जैसे कि इससे पहले मैंने आपको बताया था जब आपके टाइप्स ऑफ प्रिंटर हमने अलग-अलग डिस्कस किए थे, इम्पैक्ट, नॉन इम्पैक्ट और मिसलेनियस, तो वहाँ पर बहुत डिटेल में हमने हर तरह के प्रिंटर को समझा था, उसकी जो बेसिक बेसिक फंक्शनिंग होती है, उसके बारे में भी हम डिस्कस कर चुके थे, तो वाले जो प्रीवियस वीडियोस हैं उनको ज़रूर से देख लीजिएगा, ठीक है। तो उससे जो आपके प्रिंटर के बेसिक पार्ट्स होते हैं वो भी आपको समझ में आ जाएंगे। अब यहाँ पर इस इमेज से भी आप देख लीजिए कि कौन-कौन से पार्ट्स आपके प्रिंटर में कहाँ-कहाँ पर होते हैं। तो ये बेसिकली आपका एक रफली इमेज है जो आपका प्रिंटर की है। इसमें आपका ऊपर साइड में आपका जो पेज होता है वो इंटर किया जाता है। तो यहाँ पर आपका पेपर फीड यानी कि जिस पर्टिकुलर पोजीशन पर आपका पेज इंटर करता है तो उसके साइड साइड उसकी जो बैक साइड रहती है यहाँ पर एक सपोर्ट अवेलेबल होता है, उस सपोर्ट को हम बोलते हैं पेपर सपोर्ट। अब ये पेपर सपोर्ट के बाद में आपका नेक्स्ट आता है शीट फीडर। शीट फीडर का मतलब होता है कि जब जिस पर्टिकुलर जगह से आपका पेज जो रहता है वो आपके प्रिंटर के अंदर इंटर करता है, उस जगह को हम बोलते हैं शीट फीडर। उसी तरह से इस जगह पर आपका है कंट्रोल सर्किटरी एंड ये सेंटर पोजीशन पर आप देख सकते हैं ये है आपकी इंक कार्ट्रिज। अगर कलर प्रिंटर है तो वहाँ पर आपकी वो चार्ज बने बताएं cyan magenta black and yellow वो अवेलेबल होंगे। ब्लैक एंड वाइट है तो वहाँ पर सिर्फ आपका ब्लैक ही अवेलेबल होगा। उसके अलावा ये आपका स्टेबलाइजर बार है इस पर्टिकुलर पोजीशन पर and then print head stepper motor है, बाकी ये आपकी बेल्ट है। तो ये आपकी जो इंटरनल पार्ट्स हैं उनके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है। बाकी ये आपका यहाँ पर पेपर रोलर्स अवेलेबल हैं जो बेसिकली पेपर को अपनी पर्टिकुलर पोजीशन पर और पेपर को स्मूथ उसकी एग्जिट के लिए यूज़ करे जाते हैं। अब यहाँ पर ये जो प्रिंटर रहता है उसके बाहर साइड में, यहाँ से आपका पेपर बाहर निकल रहा है तो इसी जगह पर आपकी एक एक्सटेंशन एक्सटेंशन नहीं सॉरी यहाँ पर एक आउटपुट ट्रे लगी होती है जहाँ पर आपका पेपर आके लैंड करता है। अब पेपर जो रहता है आपका सही तरह से अपनी पोजीशन पर एक के ऊपर एक अगर कई सारी आपको कॉपीज़ निकालनी है तो उसके लिए सही तरह से सारे पेजेस अरेंज रहे तो उसके लिए आपका यूज़ करा जाता है आउटपुट ट्रे एक्सटेंशन, जो कि आपकी जो आउटपुट ट्रे रहती है उसी से अटैच कर दिया जाता है। तो आपकी जो आउटपुट ट्रे रहती है वो काफ़ी लंबी हो जाती है एंड वहाँ पर आपकी जो जितने भी पेजेस होते हैं आराम से उस पर रख रख जाते हैं, ठीक है। तो ये आपका कुछ बेसिक सा जो प्रिंटर के पार्ट्स होते हैं उनके बारे में हमने देख लिया। बाकी यहाँ पर जो आपका लिखा हुआ है पार्ट्स ऑफ प्रिंटर, तो जो चीज़ें मैंने आपको बताई हैं वही सारी चीज़ें हैं। जैसे कि पेपर सपोर्ट क्या है, पेपर को जब आपके प्रिंटर के अंदर एंटर कराना होता है तो उसके लिए आपको पेपर को एक पर्टिकुलर जगह पर रखना रहता है, तो उसके लिए आपका पेपर सपोर्ट की रिक्वायरमेंट रहती है। नेक्स्ट है शीट फीडर, तो it is used for holding the blank paper sheet which then can be fed into the printer. तो जब आपकी पेपर की जो शीट रहती है जहाँ पर आपकी काफ़ी सारे रहते हैं और उससे वहाँ पर आपका एंटर करना होता है पेपर शीट को प्रिंटर के अंदर, तो वो आपका शीट फीडर कहलाता है। It appears to be two rolling pins, यहाँ पर आपकी दो रोलिंग पिन रहती हैं जो कि आपके पेपर को एंटर कराने के लिए यूज़ करी जाती हैं। सो एज टू जो आपका पेपर रहता है वो सही तरह से स्ट्रेटली आपके प्रिंटर के अंदर एंटर कर जाए, वहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी रिंकल ना अवेलेबल हो आपके पेज के ऊपर, ठीक है। तो ये हो गया आपका शीट फीडर का काम। नेक्स्ट है आउटपुट ट्रे, वही चीज़ जो आपका और लास्ट में एडिशनली जब आपका प्रिंटर की प्रोसेस के बाद में जो आपका पेपर होता है वो बाहर निकल के आता है तो वो आपका आउटपुट ट्रे पर ही कैच होता है। देन एक्सटेंशन वही चीज़ है कि जो आपके आउटपुट ट्रे में एडिशनल पार्ट पार्ट लगाए जाते हैं वो आपका आउटपुट ट्रे कहलाता है, ठीक है। नेक्स्ट आपका एज गाइड। एज गाइड क्या होता है, ये आपके पेपर सपोर्ट ट्रे के ऊपर प्लेस होती हैं। अब यहाँ पर ये जो एज गाइड्स होती हैं it helps to keeping all the papers in place, यानी कि सारे पेपर्स जो है अपनी पोजीशन पर रहें, सही तरह से रहें, ताकि प्रिंटर जो है सही तरह से अपनी फंक्शनिंग को कर पाए, तो उसके लिए आपकी एज गाइड्स यूज़ करी जाती हैं। And the user can move it back and forth up to a certain size to keep the guide in line with the size of the paper use for the printing process. तो जो एज गाइड्स होती हैं ये आपके पेज के साइज़ के अकॉर्डिंग आप इसको आगे पीछे मूव कर सकते हो, जिस तरह जितना भी बड़ा पेपर है आपका जिस अकॉर्डिंग है तो आप उस अकॉर्डिंग इसको मैनुअली इसको मैनेज कर सकते हो एज गाइड्स को, ठीक है। नेक्स्ट है आपका लास्ट में आपका कंट्रोल बटन्स, जो कि आपकी पावर ऑफ ऑन बटन्स होती हैं, लोड और इजेक्ट पेपर बटन्स होती हैं, यानी कि आपके जो पेपर है उसको एंटर कराने के लिए या एग्जिट कराने के लिए भी इसमें बटन्स अवेलेबल होती हैं। बाकी कुछ इंक बटन्स होती हैं जो कि आपके कार्ट्रिजेस को यूज़, उसको कार्ट्रिज को थोड़ा सा मैनुअली उसको एडजस्ट करने के लिए आपका यूज़ करा जाता है। नेक्स्ट है आपका प्रिंट हेड। तो प्रिंट हेड आपका इंक को डिलीवर करने के लिए यूज़ करा जाता है ताकि आपका जो इंक है वो प्रॉपरली आपके पेपर तक सही तरह से ट्रांसफ़र हो जाए। और किस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट में कौन-कौन से कलर्स अवेलेबल हैं, तो कौन सा कलर आपके प्रिंटर को पिक करना है, तो उसके लिए भी आपका प्रिंट हेड को ही हम यूज़ करते हैं, मतलब बेसिकली प्रिंटर प्रिंट हेड को यूज़ करता है, ठीक है। तो ये सारी डिटेलिंग लिखी हुई है आपके सारे जितने भी टाइप आपके पार्ट्स हैं प्रिंटर के, तो इसको एक बार रीड कर लीजिएगा, आपको सारे पार्ट्स समझ में आ जाएंगे। उसके बाद में नेक्स्ट है यहाँ पर आपका लेज़र प्रिंटर की जो बेसिक मैकेनिज्म होती है उसके बारे में यहाँ पर थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। सो बेसिकली जो लेज़र प्रिंटर होता है इसकी जो प्रिंट मैकेनिज्म होती है इसमें एक मेटल का ड्रम अवेलेबल होता है, एक लेज़र लाइट अवेलेबल होती है और ऑप्टिक्स होते हैं ताकि हम लेज़र को रिफ्लेक्ट कर पाएँ। अब यहाँ पर होता क्या है, जो लेज़र बीम होता है वो ऑप्टिक्स के थ्रू रिफ्लेक्ट होती है आपके डॉक्यूमेंट तक, तो उससे जो भी आपके डॉक्यूमेंट कैप्चर होता है, जो स्कैन होता है, वो आपका रिफ्लेक्ट करता है आपके ड्रम की सरफेस के ऊपर। तो जितनी भी चीज़ें होती हैं वो सारा का सारा आपके ड्रम के ऊपर बहुत ही टाइनी डॉट्स के फॉर्मेट में ग्रिड की तरह से आपका जो भी टेक्स्ट होता है, जो भी इमेज है, वो सारा का सारा उस पर आपका इम्प्रिंट हो जाता है। उसके बाद में जो कि ड्रम की लाइट सेंसिटिव सरफेस होती है वो लेज़र के साथ जब रिएक्ट करती है तो एक उसके ऊपर चार्ज बनता है जो कि स्टैटिक इलेक्ट्रिसिटी होती है। तो जो चार्ज बनता है उससे आपके टोनर के पाउडर अटैच कर जाते हैं, आगे पॉजिटिव निगेटिव रिएक्शन होती है यहाँ पर, तो उससे जो आपके टोनर के पार्टिकल्स होते हैं वो आपके ड्रम के ऊपर आ जाते हैं एंड देन जो ड्रम रहता है वो उस जो आपके टोनर पार्टिकल्स होते हैं उसको मेल्ट करते हैं, धीरे धीरे आपके जो भी शीट रहती है उस पर ये सारी चीज़ें आपकी ट्रांसफ़र हो जाती हैं। तो सेम चीज़ हमने इसी तरह से आपकी फोटोकॉपी में पढ़ी थी, तो वही सेम मैकेनिज्म आपकी लेज़र प्रिंटर में भी यूज़ होती है।
अब यहाँ पर अगर हम बात करें इलेक्ट्रॉनिक वाली, जहाँ पर माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होता है जिस प्रिंटर में, तो उसमें क्या होता है, जो प्रिंटर की जो इलेक्ट्रॉनिक्स होती है उसे माइक्रो प्रोसेसर अवेलेबल होता है और एक मेमोरी अवेलेबल होती है। अब यहाँ पर एक कंट्रोल पैनल और जो बाकी के बेसिक कंपोनेंट्स होते हैं वो सारे के सारे होते हैं। अब यहाँ पर जो माइक्रो प्रोसेसर होता है वो डॉक्यूमेंट को रिसीव करेगा यूज़र के कंप्यूटर से और उसको कन्वर्ट कर देगा बहुत ही टाइनी डॉट्स के फॉर्मेट की सीरीज़ में, और वो आपका जो इमेज रहती है उसको पेज के ऊपर बनाएगा, मतलब जो टाइनी डॉट्स बनते हैं वो पेज के ऊपर बनते हैं डायरेक्टली यहाँ पर। तो यहाँ पर आपका क्या रहता है कि आपका जो भी इमेज रहती है वो डायरेक्टली पेज के ऊपर बन जाती है और इंक आपकी उसी उसी फॉर्मेट में आपका बनता है। तो यहाँ पर आपका किसी भी तरह का एडिशनली ड्रम की रिक्वायरमेंट नहीं होती है जो आपके माइक्रो प्रोसेसर वाले प्रिंटर होते हैं उसमें। अब यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉनिक वाले रहते हैं बेसिक, जहाँ पर माइक्रो प्रोसेसर यूज़ होता है, वहाँ पर आपका आप टाइमिंग को भी कंट्रोल कर सकते हो कि कितनी टाइम में आपको प्रिंटिंग चाहिए है। बाकी अगर आपके बीच में ही आपको प्रिंटर को स्टॉप करना है तो वो भी कर सकते हैं। बाकी अगर आपका अगर जैसे कि आपके प्रिंटर में कोई डिफेक्ट हो रहा है, पेपर जाम हो रहा है, तो उसके लिए आप उसको बीच में ही मैनुअली स्टॉप कर सकते हो। उसके अलावा कंट्रोल पैनल जो रहता है वहाँ से आप सारी चीज़ों को मैनेज कर सकते हो, स्टार्ट या स्टॉप कर सकते हो और जो भी आपकी चीज़ें रहती हैं उसको आप मैनुअली कॉन्फ़िगर भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये बेसिकली आपका जो लेज़र प्रिंटर और इलेक्ट्रॉनिक्स बेसिकली सिंपल सिंपल चीज़ें थी उसके बारे में हमने समझ लिया। बाकी एज सच जो प्रिंटर की मैकेनिज्म होती है उसको बहुत डिटेल में जानने की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है, क्योंकि बेसिक जितना था वो मैंने आपको बता दिया है, इससे ज़्यादा की रिक्वायरमेंट नहीं होती है। अब इसमें अगर आपको कोई चीज़ जानना ज़रूरी है वो होती है इसकी प्रिंटिंग प्रोसेस। प्रिंटिंग प्रोसेस जैसे कि आपकी ऑफसेट प्रोसेस हो गई, लिथोग्राफिक हो गई, उसके अलावा आपकी ग्रेव्योर प्रिंटिंग हो गई। तो इस तरह से आपके अलग-अलग पांच टाइप के प्रिंटिंग प्रोसेस होती हैं, तो उसके बारे में अब हम डिस्कस करेंगे। यहाँ तक जितनी बेसिक चीज़ें थी आपके प्रिंटर के बारे में वो हमने डिस्कस कर लिया है। अब आपका इंपॉर्टेंट पार्ट शुरू होता है जो कि आपका प्रिंटिंग प्रोसेस से स्टार्ट करेंगे। प्रिंटिंग प्रोसेस के सारे टाइप्स को हम समझेंगे एंड then last में हम प्रिंटर के जो डॉक्यूमेंट होते हैं उनका एग्जामिनेशन किस तरह से होता है उसको भी हम समझेंगे। बेसिकली जो प्रिंटर के पार्ट्स होते हैं इनके बारे में जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यहीं से आपके पेज में कोई ना कोई डिफेक्ट बनता है। अगर कार्ट्रिज में कुछ दिक्कत है, आपके प्रिंटर के जो अलग-अलग पार्ट्स हैं इसमें कोई ना कोई दिक्कत है, तो उसकी वजह से ही आपके पेज में कोई ना कोई आपका डैमेज होता है, पेज में आपके चेंजेस आते हैं जो कि उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट के यूनिक फीचर बन जाते हैं। तो इसी वजह से उन यूनिक फीचर के बेसिस पर ही हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि किसने उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट को बनाया है, किस प्रिंटर से बनाया गया है। ये सारी चीज़ों के लिए आपको प्रिंटर की बेसिक चीज़ों के बारे में पता होना बहुत ज़रूरी होता है। ठीक है, तो अभी तक जितने मैंने बेसिक्स आपको बताए हैं प्रिंटर के, इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा। अब इसके बाद में हम स्टार्ट करेंगे जो प्रिंटिंग की प्रोसेस होती है उनको। तो यहाँ तक अगर आपको कोई डाउट रह जाता है तो इसको बहुत अच्छे से समझ लीजिएगा, एक बार वीडियो रिपीट कर लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगा। बट फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, उसका रिप्लाई आपको डेफिनेटली मिल जाएगा।
उसके अलावा आप इसकी जो पीडीएफ है वो आपको हमारे TELEGRAM CHANNEL पर मिल जाएगी। बाकी हमारे FACEBOOK PAGE और इंस्टा को ज़रूर से फॉलो कर लीजिएगा, बहुत सारा कंटेंट आपके स्टडी पर्पज़ से वहाँ पर अवेलेबल है। और बाकी जो हमारी वेबसाइट है वहाँ पर भी ज़रूर से विजिट करिएगा, बहुत अच्छा कंटेंट आपके स्टडी पर्पज़ से अवेलेबल है, बहुत सारे एमसीक्यूज़ वहाँ पर अवेलेबल हैं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे, अपने फ्रेंड्स के साथ में शेयर कर दीजिएगा ताकि उन तक भी क्वालिटी कंटेंट पहुंच जाए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for watching me here.